एक्सेलेंसीज, Afghanistan की स्थिति पर एससीओ और सीएसटीओ के बीच इस विशेष बैठक के आयोजन के लिए राष्ट्रपति रहमान को मेरा धन्यवाद। Afghanistan में हाल के घटनाक्रम का सबसे अधिक प्रभाव हम जैसे पड़ोसी देशों पर होगा और इसलिए इस मुद्दे पर क्षेत्रीय फोकस और क्षेत्रीय सहयोग बहुत ही आवश्यक है। इस संदर्भ में हमें चार विषयों पर ध्यान देना होगा। पहला मुद्दा यह है कि Afghanistan में सत्ता परिवर्तन इंक्लूसिव नहीं है और बिना नेगोशिएशन के हुआ है। इससे नई व्यवस्था की स्वीकार्यता पर सवाल उठते हैं। महिलाओं तथा अल्पसंख्यकों सहित अफगान समाज के सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व भी महत्वपूर्ण है और इसलिए यह आवश्यक है कि नई व्यवस्था की मान्यता पर फैसला ग्लोबल कम्युनिटी सोच समझकर और सामूहिक तरह से ले। इस मुद्दे पर भारत संयुक्त राष्ट्र की केंद्रीय भूमिका का समर्थन करता है। दूसरा विषय है कि अगर Afghanistan में अस्थिरता और कट्टरवाद बना रहेगा तो इससे पूरे विश्व में आतंकवादी और एक्सट्रीमिस्ट विचारधाराओं को बढ़ावा मिलेगा। अन्य उग्रवादी समूहों को हिंसा के माध्यम से सत्ता पाने का प्रोत्साहन भी मिल सकता है। हम सभी देश पहले भी आतंकवाद से पीड़ित रहे हैं और इसलिए हमें मिलकर सुनिश्चित करना चाहिए कि Afghanistan की धरती का उपयोग किसी भी देश में आतंकवाद फैलाने के लिए न हो। एससीओ के सदस्य देशों को इस विषय पर सख्त और साझा नॉर्म्स विकसित करने चाहिए। आगे चलकर ये नॉर्म्स वैश्विक एंटी टेरर सहयोग के लिए भी एक टेम्पलेट बन सकते हैं। ये नॉर्म्स आतंकवाद के प्रति जीरो टॉलरेंस जीरो टॉलरेंस के सिद्धांत पर आधारित होने चाहिए। इनमें क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म और टेरर फाइनेंसिंग जैसी गतिविधियों पर रोक लगाने के लिए एक कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए और इनके एनफोर्समेंट की प्रणाली भी होनी चाहिए। एक्सेलेंसी, Afghanistan के घटनाक्रम से जुड़ा तीसरा विषय यह है कि इससे ड्रग्स, अवैध हथियारों और ह्यूमन ट्रैफिकिंग का अनियंत्रित प्रवाह बढ़ सकता है। बड़ी मात्रा में एडवांस वेपन्स Afghanistan में रह गए हैं। इनके कारण पूरे क्षेत्र में अस्थिरता का खतरा बना रहेगा। इन फ्लोज को मॉनिटर करने और इंफॉर्मेशन शेयरिंग बढ़ाने के लिए एससीओ रैट्स मैकेनिज्म्स सकारात्मक भूमिका निभा सकता है। इसी महीने से भारत इस संस्था की काउंसिल की अध्यक्षता कर रहा है। इस विषय पर हमने व्यवहारिक सहयोग के प्रस्ताव डेवलप किए हैं। चौथा विषय Afghanistan में गंभीर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस का है। फाइनेंशियल और ट्रेड फ्लोज में रुकावट के कारण अफगान जनता की आर्थिक व्यवस्था बढ़ती जा रही है। साथ में कोविड की चुनौती भी उनके लिए यातना का कारण है। विकास और मानवीय सहायता के लिए भारत बहुत वर्षों से Afghanistan का विश्वस्त पार्टनर रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर शिक्षा, सेहत और कैपेसिटी बिल्डिंग तक हर सेक्टर में और Afghanistan के हर भाग में हमने अपना योगदान दिया है। आज भी हम अपने अफगान मित्रों तक खाद्य सामग्री, दवाइयां आदि पहुंचाने के लिए इच्छुक हैं। हम सभी को मिलकर यह सुनिश्चित करना चाहिए कि Afghanistan तक मानवीय सहायता निर्बाध तरीके से पहुंच सके। एक्सेलेंसीज, अफगान और भारतीय लोगों के बीच सदियों से एक विशेष संबंध रहा है। अफगान समाज की सहायता के लिए हर क्षेत्रीय या वैश्विक पहल को भारत का पूर्ण सहयोग रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप सुन रहे थे एससीओ सीएसटीओ समिट पर प्रधानमंत्री का संबोधन, उनका मैसेज, जिसमें साफ तौर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि Afghanistan का प्रभाव जो हम जैसे पड़ोसी देश हैं और साथ के देश हैं उन पर ज़्यादा पड़ेगा, तो क्षेत्रीय फोकस व क्षेत्रीय सहयोग इसमें बेहद आवश्यक है। जो वहाँ पर स्थितियाँ हैं उनको समझने के लिए, जो वहाँ पर स्थिति है उन पर स्थिति के अनुसार निर्णय लेने के लिए उन्होंने कहा कि Afghanistan में जो सत्ता परिवर्तन हुआ है वो इंक्लूसिव नहीं हुआ है, उसमें किसी भी तरह के नेगोशिएशंस नहीं हुए हैं। तो जो व्यवस्था वहाँ पर बनी है उसकी स्वीकार्यता पर एक बड़ा सवाल है और उसकी स्वीकार्यता को मान्यता देने के लिए जो सभी स्टेक होल्डर्स हैं, इसके अलावा जो वैश्विक समुदाय है उसे सोच समझ कर निर्णय करना चाहिए। वहाँ पर उन्होंने ये भी कहा कि सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व जो है वो बेहद आवश्यक है और इसकी मान्यता पर फैसला जो है वहाँ पर जो वहाँ की कम्युनिटी है और उसके आसपास के क्षेत्र हैं उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा। और उसे देखते हुए और वैश्विक परिदृश्य में जिस तरह से आतंकवाद पर लगाम लगाने की साफ तौर पर ज़रूरत है, हिंसा पर लगाम लगाने की साफ तौर पर ज़रूरत है, उसको देखते हुए बेहद महत्वपूर्ण है। उन्होंने ये भी कहा कि भारत जो है लगातार Afghanistan में मानवीय सहायता की बात हो, चाहे वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो, एक बड़ा सहयोगी रहा है, एक बड़ा साझेदार रहा है और ये मदद भारत की तरफ से लगातार जारी रहेगी। लेकिन अगर Afghanistan में अस्थिरता होती है और कट्टरवाद होता है तो इसका जो असर है वो पूरे विश्व पर पड़ेगा और पूरे विश्व में जो उग्रवादी संगठन है, जो आतंकवादी संगठन है या जो हिंसा के माध्यम से सत्ता प्राप्त करना चाहते हैं, उन्हें जो है उनके हौसले जो हैं बढ़ सकते हैं और एक जो एक जो परंपरा है उस पर काफ़ी असर पड़ने वाला है। तो इस पर ये मिलकर सुनिश्चित करना है कि किस तरह से वहाँ की जो सरकार की मान्यता है उसको स्वीकार्यता देनी है और किस तरह से हम दे सकते हैं और किस तरह से वहाँ पे शांति और स्थिरता और सभी का हित सुनिश्चित कर सकते हैं। एक बार दोबारा से सुनते हैं प्रधानमंत्री ने क्या कहा।
एक्सेलेंसीज, Afghanistan की स्थिति पर एससीओ और सीएसटीओ के बीच इस विशेष बैठक के आयोजन के लिए राष्ट्रपति रहमान को मेरा धन्यवाद। Afghanistan में हाल के घटनाक्रम का सबसे अधिक प्रभाव हम जैसे पड़ोसी देशों पर होगा और इसलिए इस मुद्दे पर क्षेत्रीय फोकस और क्षेत्रीय सहयोग बहुत ही आवश्यक है। इस संदर्भ में हमें चार विषयों पर ध्यान देना होगा। पहला मुद्दा यह है कि Afghanistan में सत्ता परिवर्तन इंक्लूसिव नहीं है और बिना नेगोशिएशन के हुआ है।
इससे नई व्यवस्था की स्वीकार्यता पर सवाल उठते हैं। महिलाओं तथा अल्पसंख्यकों सहित अफगान समाज के सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व भी महत्वपूर्ण है और इसलिए यह आवश्यक है कि नई व्यवस्था की मान्यता पर फैसला ग्लोबल कम्युनिटी सोच समझकर और सामूहिक तरह से ले। इस मुद्दे पर भारत संयुक्त राष्ट्र की केंद्रीय भूमिका का समर्थन करता है। दूसरा विषय है कि अगर Afghanistan में अस्थिरता और कट्टरवाद बना रहेगा तो इससे पूरे विश्व में आतंकवादी और एक्सट्रीमिस्ट विचारधाराओं को बढ़ावा मिलेगा। अन्य उग्रवादी समूहों को हिंसा के माध्यम से सत्ता पाने का प्रोत्साहन भी मिल सकता है। हम सभी देश पहले भी आतंकवाद से पीड़ित रहे हैं और इसलिए हमें मिलकर सुनिश्चित करना चाहिए कि Afghanistan की धरती का उपयोग किसी भी देश में आतंकवाद फैलाने के लिए न हो। एससीओ के सदस्य देशों को इस विषय पर सख्त और साझा नॉर्म्स विकसित करने चाहिए। आगे चलकर ये नॉर्म्स वैश्विक एंटी टेरर सहयोग के लिए भी एक टेम्पलेट बन सकते हैं। ये नॉर्म्स आतंकवाद के प्रति जीरो टॉलरेंस जीरो टॉलरेंस के सिद्धांत पर आधारित होने चाहिए। इनमें क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म और टेरर फाइनेंसिंग जैसी गतिविधियों पर रोक लगाने के लिए एक कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए और इनके एनफोर्समेंट की प्रणाली भी होनी चाहिए। एक्सेलेंसी, Afghanistan के घटनाक्रम से जुड़ा तीसरा विषय यह है कि इससे ड्रग्स, अवैध हथियारों और ह्यूमन ट्रैफिकिंग का अनियंत्रित प्रवाह बढ़ सकता है।
बड़ी मात्रा में एडवांस वेपन्स Afghanistan में रह गए हैं। इनके कारण पूरे क्षेत्र में अस्थिरता का खतरा बना रहेगा। इन फ्लोज को मॉनिटर करने और इंफॉर्मेशन शेयरिंग बढ़ाने के लिए एससीओ रैट्स मैकेनिज्म्स सकारात्मक भूमिका निभा सकता है। इसी महीने से भारत इस संस्था की काउंसिल की अध्यक्षता कर रहा है। इस विषय पर हमने व्यवहारिक सहयोग के प्रस्ताव डेवलप किए हैं। चौथा विषय Afghanistan में गंभीर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस का है। फाइनेंशियल और ट्रेड फ्लोज में रुकावट के कारण अफगान जनता की आर्थिक व्यवस्था बढ़ती जा रही है। साथ में कोविड की चुनौती भी उनके लिए यातना का कारण है। विकास और मानवीय सहायता के लिए भारत बहुत वर्षों से Afghanistan का विश्वस्त पार्टनर रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर शिक्षा, सेहत और कैपेसिटी बिल्डिंग तक हर सेक्टर में और Afghanistan के हर भाग में हमने अपना योगदान दिया है। आज भी हम अपने अफगान मित्रों तक खाद्य सामग्री, दवाइयां आदि पहुंचाने के लिए इच्छुक हैं। हम सभी को मिलकर यह सुनिश्चित करना चाहिए कि Afghanistan तक मानवीय सहायता निर्बाध तरीके से पहुंच सके। एक्सेलेंसीज, अफगान और भारतीय लोगों के बीच सदियों से एक विशेष संबंध रहा है। अफगान समाज की सहायता के लिए हर क्षेत्रीय या वैश्विक पहल को भारत का पूर्ण सहयोग रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो एससीओ सीएसडीओ संबोधन में प्रधानमंत्री ने एक बार फिर साफ किया है कि Afghanistan में जो।